ओके, सो जो poem अभी हम करने वाले हैं उसका नाम है Alone और उसे लिखने वाले हैं edgar allan poe। देखिए edgar allan poe ने इस poem को अपने फॉस्टर मदर है फ्रांसिस एलन, उनकी याद में लिखा था because वो उनकी डेथ हो चुकी थी ना, उनकी डेथ उनके डेथ के बाद उन्होंने ये लिखा था। जो edgar allan poe का नाम है एलन, ये एलन भी उन्हीं के नाम से आता है, फ्रांसिस एलन से ही आता है। एंड जो ये poem है ये आइसोलेशन के बारे में है ना, आइसोलेशन के बारे में है, एक पर्सन जो बहुत ही डिफरेंट है सोसाइटी से उसके बारे में है, है ना। एडगर एलन ने इस poem को नाम नहीं दिया था, uh, उनके मरने के बाद ये नाम दिया गया Alone, और उसी के उनके मरने के बाद ही इसे पब्लिश कराया गया, उससे पहले ही पब्लिश नहीं हुआ था। सो poem ट्वेंटी टू लाइन्स का है एंड एंड ईएम्बिक टेट्रामीटर हमें देखने को मिलता है ना। तो so from childhood's hour I have not been as others were, I have not seen as others saw, I could not bring my passions from a common spring, from the same source I have not taken my sorrow, I could not awaken my heart to joy at the same tone, and all I have loved, I have loved alone. तो जो हमारे poet है उनका कहना ये है, जो हमारे नरेटर है उनका कहना कहना ये है कि बचपन से ही बचपन से ही वो वैसे नहीं थे जैसे दूसरे लोग थे, जैसे अदर कॉमन पीपल थे, जैसे एवरेज ह्यूमन होता है वैसे वो नहीं थे, वो डिफरेंट थे। I have not seen as others saw. So जो दूसरे चीज़ें देखते थे ना, जो दूसरों का पर्सपेक्टिव होता था चीज़ों देखने का, जो कॉमन पीपल का पर्सपेक्टिव होता था, उनका पर्सपेक्टिव वैसा नहीं होता था, उनका पर्सपेक्टिव बहुत डिफरेंट होता था, है ना। वो बहुत ही इमेजिनेटिव किस्म के आदमी थे, वो छोटी छोटी चीज़ों में भी, मंडेन चीज़ों में भी स्पेशलिटी ढूंढ लेते थे, है ना। I could not bring my passions from a common spring. तो वो चीज़ें ना, उनके पैशंस, उनके वो चीज़ें जिन जिन्हें वो लव करते हैं, वो बहुत ही डिफरेंट थे कॉमन लोगों से, है ना। फॉर एग्जांपल अगर कॉमन लोग क्या है ना, सुबह लाइक उनका, अब ये एक जनरलाइजेशन होगा बट then समझने के लिए आप समझ लीजिए कि यूजुअली लोग है ना सोप ऑपरा देखते हैं, उन्हें टीवी सीरियल्स देखना पसंद होता है, जबकि ये पर्सन है कि इनका बहुत ही डिफरेंट है ना। तो जो जो जिन चीज़ों से दूसरों को प्यार हो जाता है, दूसरे दू, दूसरों को इंटरेस्ट होता है, जो चीज़ें दूसरों को एक्साइट करती है, इन्हें वो नहीं कर पाती है ना। इनका जो बहुत इनका जो लव है, पैशन है चीज़ों को लेके, वो बहुत ही डिफरेंट चीज़ें होती हैं जिनसे शायद ही कोई प्यार करता है ना। So I could not bring my passions from a common spring, है ना। नेक्स्ट है from the same source I have not taken my sorrow. तो एक ही जगह से है ना, सेम सोर्स मतलब एक ही जगह से उन्होंने सॉरो नहीं लिया, मतलब जिस चीज़ से एक बार उन्हें दुख मिल गया उस चीज़ से दोबारा उन्हें दुख नहीं मिला है ना। बहुत ही अंडरस्टैंडिंग पर्सन है, तो एक बार जहाँ से उन्होंने दुख ले लिया वहाँ से उन्होंने उस चीज़ को उन्होंने अंडरस्टैंड कर लिया और अब उन अब उन्हें उस चीज़ से दुख नहीं होता है ना। तो एक ही जगह से उन्होंने बार बार सॉरो नहीं लिया है। अब इसका एक अच्छा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि you know often जो लोग हैं वो अपने रिलेशनशिप में एक बार धोखा खाते हैं, देन उन्हें दुख लगता है, है ना, एंड then वो एक और ट्राई करते हैं, देन एक और बार दुख लगता है, देन एक और बार ट्राई करते हैं, देन एक और बार दुख लगता है ना। सो ये जो पर्सन है ये ऐसे नहीं है, इन्होंने इन्हें जहाँ से एक बार सॉरो मिल गया, जहाँ से एक बार दुख हुआ इन्हें, वहाँ से ये एक और बार दुख इन्हें नहीं होता है। बहुत ही अंडरस्टैंडिंग वाले पर्सन है। सो I have not taken my sorrow, या from the same source I have not taken my sorrow. I could not awaken my heart to joy at the same tone. और जो प्लेजर है ना, I could not awaken my pleasure, तो इन्हें प्लेजरेबल फील नहीं होता एट द सेम टोन, है ना। जो जैसे दूसरे लोगों को जिन चीज़ से प्लेजर मिलता है, दूसरे को, लोगों को जो काम करने से या जो एक्सपीरियंस करने से उन्हें प्लेजर मिलता है, इनका वैसा नहीं है। अ, इनका हार्ट, अ, में ये जो जॉय है, ये प्लेजर है, ये उन चीज़ों से अवेकन नहीं होता, इन्हें उन चीज़ों में मज़ा नहीं आता है ना, जैसा जिन चीज़ों में लोगों को मज़ा आता है, दूसरे लोगों को जिन चीज़ों में मज़ा आता है। And all I have loved I have loved alone, और वो सारी चीज़ें जिन्हें मतलब ये पसंद करते हैं, इन्हें ये प्यार करते हैं, ये अकेले प्यार करते हैं ना। ये एक ऐसे पर्सन है जिन्होंने जिस चीज़ को भी प्यार किया, आ, उसे अकेले ही प्यार किया। अब देखिए, अगर आप, अगर आप बहुत ही, आ, लाइक इन अ वे अगर आप पर्सपेक्टिव वे में सोचे तो, you know, अपने पर्सपेक्टिव से सोचे तो सब लोगों का यही हाल है ना। हम सबको लगता है कि हम बहुत ही स्पेशल हैं ना, हम सबको लगता है कि हम, हमें समझने वाला कोई नहीं है, है ना, कोई और पर्सन हमें समझ नहीं सकता। तो इन अ वे सब लोग काइंड अपने आप को स्पेशल प्लेस पे, अ, नोटिस कर पाते हैं। एनी वे हम आगे चलते हैं, अ, इन केस कोई डीप थॉट होगा तो मैं आपको बता दूंगा। Then in child, then in my childhood, in the dawn of a most stormy life, was drawn from every depth of good and ill the mystery which binds me still, from the torrent or the fountain, from the red cliff of the mountain, from the sun that round me rolled in its autumn tint of gold, from the lightning in the sky as it passed me flying by, from the thunder and the storm and the cloud that took the form when the rest of heaven was blue of a demon in my view. Okay, so poet का कहना यह है कि then in my childhood, तो उनके बचपन की बात अब वो बता रहे हैं, उनके चाइल्डहुड में है ना, in the dawn of a most stormy life, जो उनका लाइफ है ना वो बहुत ही टर्बुलेंट रहा है, बहुत ही स्टॉर्मी रहा है ना, कोई चीज़ स्टेबल नहीं थी, है ना। अब देखिए जो हमारा, हमारा ये, हमारे ये poet है, अ, edgar allan poe, इनकी लाइफ भी ऐसी ही रही है, बहुत ही टर्बुलेंट रही है। बचपन में ही इनकी मम्मी, इनके जो फादर है वो इन्हें छोड़ के चले गए, देन उसके बाद इनकी मम्मी मर गई, देन इन्हें अपनी, इन्हें अपनी दोस्त की बहन, दोस्त की मम्मी से काइंड ऑफ प्यार हुआ, वो गुजर गई, देन, देन इनकी जो फॉस्टर मदर है वो मर गई, है ना। जो इनके फॉस्टर फादर है वो इन्हें लव नहीं करते थे, ये आर्मी में गए एंड देन इवेंचुअली वहाँ पे भी काम नहीं बना, फादर के साथ जो फॉस्टर फादर है उनके साथ झगड़ा हुआ, वहाँ से वो अपने एक नियर रिलेटिव के पास गए, वहाँ पे अपने कज़न के साथ इन्होंने शादी कर ली, वो कुछ साल बाद मर गई, है ना। फाइनली जो और बीच में इन्हें जिनसे प्यार हुआ था, आ, उन्होंने इन्हें लेटर लिखना बंद कर दिया था, मतलब एक्चुअली उन्होंने बंद नहीं किया था, आ, उनके फादर ने रोक दिया था, तो बेसिकली वो भी काम नहीं किया, उन्होंने भी किसी और से शादी कर ली। तो, तो लाइफ बहुत ही लाइक लाइफ बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल थी इनके लिए ना, कोई चीज़ स्टेबल नहीं थी। एंड देन फाइनली जब ये, जब, आ, लास्ट में आई गेस जो इनके लवर हैं उनके उनके हस्बैंड मर गए थे, तो इन्होंने सोचा कि मैं दोबारा लाइक यू नो अब हम मैरिज कर लेते हैं, बट देन उसके, उस मैरिज के कुछ दिन पहले ही जो हमारे edgar allan poe है ये मर गए थे ना। इन्हें बहुत ही, बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल, लाइक इनका डेथ था, है ना। कोई, कोई, अ, हमें पता ही नहीं था कि एग्जैक्टली ये मरे कैसे, है ना। अगर आप विकीपीडिया पे जाएंगे और आप सर्च मारेंगे इनके डेथ रीजंस तो आपको पता चलेगा कि ओके बहुत सारे रीजंस थे, है ना। तो श्योरिटी नहीं है, हमें ये नहीं पता कि एंड वाले उन आवर्स में क्या हुआ था, यू नो, ये पाए गए थे किसी कोने जगह पे। सो इनका जो लाइफ है बहुत ही स्ट्रगल, बहुत ही टर्बुलेंट गया है ना, कोई स्टेबल सा गया नहीं है, कोई इन्हें लव कभी मिला नहीं है, जब भी मिला है तो थोड़ी देर में, थोड़ी देर के बाद ही वो चला गया है। और हम इनके poetry में ये देखते हैं, हम इनके जितने भी poetry एंड शॉर्ट स्टोरीज़ हैं उसमें हम ये देख पाते हैं ना, इनका जो सारा थीम है वो dark है इन अ वे। तो वही कह रहे हैं यहाँ पे कि in my childhood, then in my childhood in the dawn of a most stormy life. So जो मेरा जो स्ट्रोमी लाइफ है, मेरा जो टर्बुलेंट लाइफ है, उसके बिल्कुल डॉन में है ना, चाइल्डहुड में, was drawn from every depth of good and evil the mystery which binds me still. तो वो एक मिस्ट्री की बात कर रहे हैं ना, वो एक मिस्टीरियस फोर्स की बात कर रहे हैं। गुड पॉसिबिलिटी की ये है इमेजिनेशन, है ना, उनका जो ये इमेजिनेटिव पावर है जो उनको दूसरे लोगों से डिफरेंट बनाता है ना। उन्होंने जो पहले स्टैंजा में बताया है कि मैं, मैं डिफरेंट हूँ लोगों से, मैं चीज़ों को डिफरेंट वे में देखता हूँ, मैं जीवों, चीज़ों को डिफरेंट वे में परसीव करता हूँ। सो उनका जो ये डिफरेंटनेस है ना, उनका जो ये इमेजिनेटिव पावर है, ये उन्हें डिफरेंट बनाता है। सो इसी को वो बोल रहे हैं कि ये है वो मिस्ट्री, ये वो मिस्ट्री है जो मुझ में अभी भी है, है ना, मुझ में अभी भी वो, आ, ये इमेजिनेटिव पावर है, है ना, ये सेकेंडरी इमेजिनेशन मेरे पास अभी भी है, है ना, ये अभी भी मुझे बाइंड करती है, मेरे अंदर अभी भी है, है ना। और from every depth of good and evil है, गुड एंड इल, है ना। अब वो ये डिसाइड नहीं कर पा रहे कि ये जो इमेजिनेटिव पावर है ये उनके लिए अच्छा है कि बुरा है, है ना। बिकॉज देखिए एक तरह से अगर सोचे तो अच्छा है बिकॉज, uh, वो काफ़ी उनको, वो एक आर्टिस्ट है ना, वो क्रिएट कर सकते हैं, वो ऐसी चीज़ें लिख सकते हैं जो यूजुअली कॉमन लोग नहीं लिख सकते हैं ना। वही ये बुरा है बिकॉज इसी की वजह से उनका जो लाइफ है वो इतना सैड है, है ना, इतना, इतना मिजरेबल है इन अ वे। उन्हें लव नहीं मिल रहा, उन्हें किसी तरह का अटैचमेंट फील नहीं हो रहा है ना, आ, उन्हें लोगों से, आ, लोगों जैसे, जैसे अदर्स, अदर्स है वो वैसे नहीं है। सो दोनों ही रीज़न है ना, उनका जो अच्छा ये, ये जो, ये जो उनका मिस्ट्री है, ये जो इमेजिनेटिव पावर है, ये उनके लिए अच्छा भी है और ये बुरा भी है। तो इसके बाद वो कहते हैं कि कहाँ कहाँ, कहाँ कहाँ उन्हें ये मिस्ट्री फील होता है। फ्रॉम द टॉरेंट और द फाउंटेन, है ना। टॉरेंट मीन्स, uh, कोई, uh, कोई फास्ट वाटरफॉल है ना, या कोई फास्ट स्प्रिंग है ना, नदी की धारा, तो वहाँ पे, और द फाउंटेन या फिर फाउंटेन में, है ना, फाउंटेन मीन्स झरना। From the red cliff of the mountain की, अ, जो, जो माउ-, रेड माउंटेन है उनके उसके, उसे क्लिफ पे है ना, उसके क्लिफ से उस, उन्हें ये मिस्ट्री जो है वो, वो काइंड उन्हें, अ, बाइंड करती है। Okay, then sorry, from the star that round me rolled, और स्टार जो हमारा सन है जो उनके इर्द गिर्द चक्कर लगाता है ना, in its autumn tint gold, और ऑटम के, अ, महीने में जो उसका, जब उसका पतन होता है, जब सन डूब रहा होता है, तब जब उसका गोल्डन कलर निकलता है, गोल्डन, अ, अ, कलर निकलता है, तब की वो बात कर रहे हैं। अ, वहाँ से उन्हें इमेजिनेशन, इंस्पिरेशन मिलता है, इमेजिनेशन, इमेजिनेटिव पावर उन्हें, अ, होल्ड करती है।
From the lightning in the sky as it passed me flying by, और वो बोलते कि जब वो लाइटनिंग देखते हैं ना, स्काई में लाइटनिंग होता है, है ना, विद्युत चमकता है, okay, and it passed me flying by, और वो उड़ के उनके साइड से जाता है ना। देखिए जब, जब लाइटनिंग आती है तो वो कहीं ना कहीं ना कहीं गिरती है, तो इन अ वे आप सोच सकते हैं कि वो आपके साइड से उड़ के गई है ना, वही कह रहे हैं। And the thunder and the storm, from the thunder and the storm, कि उन्हें थंडर से भी ये इमेजिनेटिव पावर फील होती है कि थंडर, जो थंडर है, जो साउंड है ना, लाइटनिंग के आने के बाद जो साउंड आता है उसे हम थंडर कहते हैं ना। एंड द स्ट्रोम, और जो स्ट्रोम है, जो बवंडर है, जो लाइक बंगाली में से बोलते हैं झौर, या and the storm and the clouds that took the form, और ऐसे क्लाउड्स जो एक फॉर्म ले रहे हैं ना, आप देख ही रहे होंगे, देख पाते होंगे जब आप ऊपर जाते हैं, जब आप छत, छत पे जाते हैं, आप ऊपर देखते हैं कि जो क्लाउड्स हैं वो किसी ना कोई शेप, कोई ना कोई शेप वो ले रहे हैं ना। When the rest of the heaven was blue, और कब ये, जब जो पूरा आसमान जो है वो नीला है और आपको एक ही क्लाउड दिख रहा है ना, और वो क्लाउड किस फॉर्म में है, क्या दिख रहा है उस क्लाउड में आपको, of a demon in my view, कि वो एक डीमन का शेप ले रहा है ना। सो बेसिकली बताने का, अ, बताने का पूरा जो ये poem है इसका मतलब ये है, मतलब इन अ वे सार ये है कि जो हमारे पर्सन है, जो हमारे poet है, वो बहुत ही इमेजिनेटिव पर्सन है ना, वो कुछ भी इमेजिन कर लेते हैं, वो मंडेन चीज़ों में भी कुछ ना कुछ आर्टिस्टिक ढूंढ लेते हैं। जैसे कि उन्होंने इस क्लाउड के अंदर डीमन खोज लिया है ना, डीमन को देख लिया कि वो एक डीमन का फॉर्म ले रहा है। तो यही हमारा poem. हमारे पास एक पर्सन है जो बहुत ही, आई गेस अकेला फील कर रहा है, लोनली है एंड, एंड दूसरों से अलग है, है ना, अ, और उसने अपनी, अ, अपने आप को अच्छे से डिस्क्राइब किया है, है ना। शुरू में हमें बताया कि कैसे वो डिफरेंट है एंड then बाद में उसने अपना इमेजिनेटिव पावर का एक अच्छा खासा डिटेल दिया है। सो, यही हमारा poem. poem का नाम है, अ, Alone by Edgar Allan Poe. Thank you for watching.